हमारे पॉलिटिकल एडवाइजर राजनितिक सलाकार एके मिश्टा जी हमारे बीच हैं एके मिश्टा जी ये जो इस वक्त प्रतिक्रियां आ रही हैं हमने बात की तुनों ही पार्टियों से सभी आश्वस्त हैं लेकिन परिस्थिती क्या कहती है अगर आप नितिन अगरवाल का वोट देखें अगर आप अनिल सिंग का वोट देखें और राजा भाया को लेकि तरह-तरह की खबरें आ रही हैं वो तो हम देखी रहे हैं नहीं देखिए अक्षा जी मैं आपको बोलूँगा हमारे सारे मित्र किसी ने किसी राजनेतिक पार्टी के सदस हैं और आशावादिता क्या होती है ये इन से सीखना चाहिए हमें रियलिस्टिक होके अनालिसिस करना चाहिए मेरा किसी पार्टी से कुछ नहीं है मैंने सुबह भी आपको ये बोला था कि देखिए जो निर्दली विधायक हैं उनका में रोल होगा और क्रॉस वोटिंग का में रोल होगा कुछ चीजे जो हम लोगों ने बोली थी बीजेपी में भी कुछ क्रॉस वोटिंग हो लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि बीजेपी के लोग क्रॉस वोटिंग करेंगे क्योंकि सजी सजाई हुई थाली को शोड़ करके उससे बहतर आप्शन बीजेपी वालों को नहीं मिलेगा दूसरी पार्टियों के जो अमीदवार करें कि हम अपने पार्टी को करेंगे लेकिन जा करके वोट किसी और को देंगे उसमें उनके अपने इंडिविजुल बेनिफिट्स है और उनकी अपनी की म्लानिंग working with कि BJP के लिए ये election भी बड़ा important है central के लिए central के point of view से तो मुझे नहीं लगता है कि BJP ऐसा कोई core कसर छोड़ेगी कि वो ये game हार जाए दूसरी partyों के लिए जीतने पे भी कोई बहुत miles नहीं मिलने वाला है ठीक है जीतेंगे वो एक दर्ज होगा record में कि वो जीत गए राजसभा में से बड़ा फर्क पड़ेगा ने राजसभा में फर्क पड़ेगा देखे इसमें question ये है कि बिपक्षी लोग क्यों interested है ये है कि वो BJP को रोकने के लिए ज्यादा interested है कि राजसभा में BJP को रोक दिया जाए या इस जीत से उनको कोई जो है direct benefit मिलने वाला है तो सारे के सारे लोग इस सीज में ज्यादा interested है कि राजसभा में जो BJP का सक्ति संतुलान है उसको check किया जाए उनको direct benefit कोई नहीं मिलेगा उनको केवल यह होगा कि BJP जो opposition है उसको check किया जाए मुझे यह लगता है कि BJP बहुत गंभीरता से इसको ले रही है दूसरी पार्टियां भी ले रही है और वो किसी भी तरीके से इस election को वो हारना नहीं चाहेंगे और अभी जितने भी आ रहे हैं देखे इन्होंने BSP बालों को भी तोड़ा दूसरे और लोगों को तोड़ा कई निर्दली लोगों को इन्होंने अपने में मिलाया तो उनके efforts भी बहुत जादा है चाहे कोई candidate हो चाहे जो भी हो वो भी देगा तो वो बीजेपी को देगा ऐसा नहीं है कि मैं बीजेपी का कुछ नहीं हूँ लेकिन उनकी जो उमीदवारी है उनका जो क्लेम है वो बहुत शशक्त है इनकेम प्रिजन ऑफ अदर्स तिंक्स ये डाइनमिक्स है ये फैक्ट है तो जिसके कारण की जो रिजल्ट जो ज़्यादा तर फेवरेवल होना चाहिए वो बीजेपी के फेवर में होना चाहिए चीज़ चलिए और हमारे राजनितिक सलाकार एके मिश्टर लगातार बने हुए हैं